सब्सक्राइब कीजिए स्पोर्ट सेज यूट्यूब चैनल को और दबाईए बेल आइकन को ताकि आपको हमारी वीडियोज मिले सबसे पहले ने पहले बनले बाजी करने का फैसला किया उनकी शुरुवात बेहदी खराब रही क्योंकि भारती टीम की तरफ से मैंक अग्रवाल जैसे खिलाडी महस दसरन बनाकर ही पवेलियन की तरफ लॉट चुके थे के बाद चितेशर पुजारा भी महस शूनने के स्कोर पर आउट हो गए तो वहीं काट कोली भी महस बारा रनों पर अमपायर की गलती की वज़े से अपना विकेट कवा बैठे इसके बाद रोही शर्मा और अजिंग के रहणे ने साथ मिलकर जो सौद ऐफरीक टीम के खिलाफ किया उनकी तो शायद सौद ऐफरीक की टीम ने कभी कलپना भी नहीं की होगी आपको बता दे के रोही शर्मा ने जाए शटक ये पारी खेली तो वाई अजिंग के रहने ने भी अब दूसरे दिन के खेल में शटक ठोक कर इतिहास रच दिया है लेकिन दोसरो भारत और साथाफरिका की टीम के बीच में चल रहा है, इस तीसरे टेस्स मैच के दूसरी दिन के खेल में असली रोमांज तो आया, रोही शर्मा की तोहरी शटक ये पारी को देखने में आपको बता दे के दूसरे दिन के खेल में रोही शिर्मा ने वह करके दिखाया जो कि भारत की तरफ से बेहदी कम बल्लेबाज अब तक कर पाई है शिर्मा ने साउताफरी की टीम के खिलाफ अपना तोहरा शटक चड़कर तरफ रेकार्ड्स की जड़ी लगा दी है बलकि साउताफरी की टीम के परखचे उड़ा कर रख दी है लेकिन इसी दूरान मैदान में कुछ ऐसा हुआ कि सब की सांसे ही थम गई दोस आपको बता दे के लंच से पहले रोही शर्मा एक सो निन्यानवे रणों पर बल्ले बाजी कर रहे थे इस दूरान रबाड़ा के लंच से पहले चल रहे सत्र के आखरी ओवर में कुछ ऐसा हुआ कि जड़ेजा ने रोही शर्मा का विकट बचा लिया पहले तो आपको बता दे के या पूरा वाक्या पारी के 85 में ओवर का जिस दरान गेंद बाजी करा रहे थे कगी से रवाड़ा और बल्ले बाजी पर थे रोही शर्मा इस ओवर की पहली गेंद से रोही शर्मा एक सो चानवी रणों पर खेल रहे थे आपको बता दे के इस ओवर की तीसरी गेंद पर जब रोही शर्मा ने एक शौट खेला तो उस पर दो रण लेने चाही अब गेंद तायरे के अंदर थी और जैसे ही रोही शर्मा अपना दूसरा रण पूरा करने वाले थे ये में तैनाथ फील्डर ने अब गेंद को स्ट्राइकर एंड की तरफ थो कर दिया था इस शर्मा बाल बाल बचे और वह स्ट्राइकर एंड की क्रीस में दाखी लो गए लेकिन इस दवरान रविंदर जड़ेजा ने काफी तेज रणू करी रोही शर्मा अपना दूसरा रण पूरा कर पाए है तो आपको बता दे के या दूसरा रन लेने का कॉल रोही शर्मा का ही था रविंदर जड़ेजा तो बस उनका विकेट बचाना चाहते थे लेकिन रोहीद को क्रीज से भागता हुआ देख रविंदर जड़ेजा भी फिर नॉन स्ट्राइकर एंड की तरफ दोड़ पड़े और स्टंप गिर सकते थे रोही शर्मा का विकेट जा भी सकता था और वह भी 999 रनों पर यह वाग के सबसे ज़्यादा चौकाने वाला था और यही वो वाग था जिसने सब की सांसे थमा दी हाला कि इसके बाद रविंदर जड़ेजा ने एक रन भाग कर पूरा की और बड़ी समझदारी से काम भी लिया क्योंकि दोस्तों जड़ेजा ने अगली ही गेंद पर चौका जड़ा और ना सिरफ रोई शर्मा के 999 रनों पर विकेट बचाया तो कि रोई शर्मा के लिए अपनी महानता भी दिखाई लेकिन दोस्तों जड़ेजा की रोई शर्मा के लिए इस महानता पर आप क्या कहना चाहेंगे इस बात का जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा और ऐसी सभी तासा खबरों के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को धन्यवाद